Hello friends, स्वागत है आप सभी का हमारे channel Dileep tailors and boutique में। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी लोगों को अपने घर का कंप्लीट होम टूर दिखाने वाला हूं। आप देख सकते हैं मेरा घर सामने, और बहुत सारे रिक्वेस्ट आप सभी लोगों के आए थे फ्रेंड्स कि प्लीज़ सर आप अपना घर दिखाइए, नया घर दिखाइए। लगातार मैसेजेस में, कमेंट्स में आप सभी लोगों के यही कमेंट्स में लगातार पढ़ रहा था कि सर प्लीज़ आप अपना घर दिखाइए। तो आज मैं आप लोगों को अपना नए घर का कंप्लीट टूर कराने वाला हूं। तो चलिए चलते हैं अंदर के अंदर एंट्री करने के लिए। और उसके बाद यहाँ पर हमने कुछ स्पेस छोड़ा हुआ है जहाँ पे हम अपनी कार को पार्क कर सकते हैं। और इसके बाद इधर आते हैं तो यहाँ पर भी हमने पूरा स्पेस छोड़ा हुआ है अपने घर के लिए। तो ये आप देख सकते हैं पूरा सामने हमने ये स्पेस छोड़ा हुआ है, अच्छे से यहाँ पर हम आ जा सकते हैं। और उसके बाद घर के अंदर जो मेन एंट्री होती है वो यहाँ से होगी, एक जो गेट है वो यहाँ से है। और उसके बाद यहाँ पर थोड़ा आगे आते हैं हम तो एक गेट आपको यहाँ से मिलेगा। तो ये दो गेट हैं। तो चलिए हम यहाँ से चलते हैं अंदर और मैं आप लोगों को अंदर आप लोगों को दिखाता हूँ कि किस तरीके से घर है पूरा। तो देखिए, जैसे आप यहाँ पे एंट्री करेंगे, यहाँ पर देखना सबसे पहले हमने एक लिविंग रूम दिया है जिसको बैठक बोलते हैं हम लोग। और यहाँ पे जैसे कोई बाहर से गेस्ट वगैरह आ रहे हैं तो उनके बैठने के लिए यहाँ पे प्रोविज़न किया गया है, जैसे सोफ़ा सेट वगैरह, यहाँ पे टी टेबल वगैरह सब रखे हुए हैं। यहाँ पे देख सकते हैं आप, काफ़ी अच्छा डेकोरेशन भी किया गया है। और इधर सामने एक टीवी प्लेस किया गया है, जैसे कोई यहाँ पे बैठा हुआ है तो उनके एंटरटेनमेंट के लिए। और साथ ही साथ यहाँ पे सीसीटीवी कैमरा भी फुटेज चलता रहता है। तो उसके बाद जैसे ही हम अंदर करते हैं, यहाँ पे देखिए ये मेन हमारा हॉल है, ठीक है। यहाँ पे जैसे ही आप आएंगे ये मेन हॉल हो गया, जिसमें यहाँ पर भी जैसे कोई पर्सनली कोई गेस्ट आ रहा है, फैमिली मेम्बर्स आ रहे हैं, तो यहाँ पर उनके बैठने के लिए प्रोविज़न दिया गया है। ये सोफ़ा सेट सामने लगा हुआ है। जैसे आप इधर अंदर आएंगे तो यहाँ पर डाइनिंग टेबल रखा हुआ है, ठीक है। यहाँ पर हम लोग जनरली बैठ के खाना खाते हैं। और यहाँ पर आप देखेंगे पीछे जस्ट इसके तो टीवी प्लेस किया गया है। यहाँ पर एक टीवी यूनिट काफ़ी अच्छा डिज़ाइन किया है हमारे डिज़ाइनर ने, तो ये भी काफ़ी अच्छा लग रहा है देखने में टीवी यूनिट जो है। और आप एक चीज़ नोटिस करेंगे कि ये एक बड़ा सा हॉल है, इसकी साइज़ काफ़ी बड़ी है। जैसे मैं आप लोगों को बताऊं तो 20 बाई 25 इसका साइज़ है। और इसी हॉल से जितने भी रूम हमारे घर में हैं वो पूरे कनेक्टेड हैं, पूरे हॉल से ही कनेक्टेड है। जैसे कि हम शुरुआत करते हैं तो सबसे पहले आएंगे, यहाँ पे है हमारे घर का पूजा रूम। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे पूजा रूम है और पूजा रूम में हमने राधा कृष्ण जी की मूर्ति प्लेस कर रखी है। और इसके साथ साथ दुर्गा माता जी हैं और गणेश भगवान जी हैं, तीनों का मूर्ति हमने इसमें स्थापना कराया है। और पूजा रूम से जैसे हम बाहर निकलते हैं, यहाँ पर स्पेस काफ़ी दिया गया है पूजा रूम में भी, ताकि आराम से दो तीन आदमी बैठ के यहाँ पर पूजा कर सके। तो रोजाना यहाँ पे सुबह शाम पूजा होती है। और उसके बाद हम चलते हैं तो पूजा रूम के साइड में इधर आते हैं हम, तो यहाँ पर देखिए किचन बनाया गया है, मॉडुलर किचन। तो ये भी काफ़ी अच्छा लग रहा है मॉडुलर किचन। आप देखेंगे, मैं कैमरामैन से रिक्वेस्ट करता हूं कि सारी चीज़ों को वन बाय वन बहुत अच्छे तरीके से दिखाएं। तो मॉडुलर किचन यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, ये काफ़ी बड़ा साइज़ है किचन का भी। ये 10 बाई 15 का ये कंप्लीट साइज़ है किचन का, आप लोग देख सकते हैं। एक एक चीज़ें परफेक्टली यहाँ पर प्लेस की गई हैं। और ये देखिए आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं इसका प्लेटफॉर्म भी काफ़ी अच्छा बनाया गया है, चिमनी वगैरह सब बराबर प्लेस्ड है। तो ये बात हो गई फ्रेंड्स किचन की। किचन से हम जैसे ही निकलते हैं वापस और आते हैं तो सबसे पहले हम आएंगे यहाँ पर, तो आप लोग देखेंगे ये है हमारे घर का बेडरूम नंबर फर्स्ट, ठीक है, जो कि मेरा खुद का रूम है। और यहाँ पे बाबू बैठी हुई है और बाबू के साथ साथ मेरी वाइफ रोशनी भी यहाँ पे बैठी हुई है। तो सबसे पहले तो इन्हीं लोगों से मिलिए, आप इन लोगों को वीडियो में ऑलरेडी देख चुके हैं। और उसके बाद आप कंप्लीट मेरे घर का व्यू देखिए यहाँ पे, खासकर मेरे रूम का। तो कैमरामैन से मैं एक बार फिर रिक्वेस्ट करता हूँ कि सभी तरफ इसको घुमा करके दिखा दें। यहाँ पर देखिए टीवी यूनिट यहाँ पर भी प्लेस किया गया है टीवी वगैरह के लिए। और फ्रेंड्स इस रूम की या इस घर की मैं आप लोगों को खास बात बताऊँ ना, तो ये जो हमारा घर है ये कंप्लीट Home automation पे बेस्ड है। जैसे कि मैं यहाँ पे आप लोगों को एक डेमो दिखाता हूँ। अभी रूम की सारी लाइट्स जल रही हैं, यहाँ पे पूरा एलेक्सा इनबिल्ट यहाँ पे रूम को बनाया गया है। तो जैसे ही अगर मैं कहूँगा Alexa turn off my room, देखिए सारी लाइट्स रूम की बंद हो गई। तो ये टोटल वॉइस कमांडिंग फीचर इस रूम पे दिया गया है। और जैसे मैं वन बाय वन भी इसको करना चाहूँ तो मैं बोलूँगा एलेक्सा टर्न ऑन फैन, तो ये देखिए फैन भी स्टार्ट हो गया। इस तरीके से जितने भी डिवाइसेस लगे हुए हैं, चाहे वो लाइट हो, चाहे एसी हो, चाहे टीवीज हो, सारी चीज़ें एलेक्सा से कंट्रोल हो जाती है हमारे घर में। मतलब ऐसा नहीं है कि आपको जाकर के स्विच ऑन करना पड़ेगा या रिमोट खोजना है, ऐसा नहीं। आप जहाँ हैं वहाँ रहिए, खाली बोलेंगे और आपकी सारी डिवाइसेस चालू हो जाती है। फ्रेंड्स आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी लोगों से एक बात कहना चाहूँगा कि ये जो कुछ भी है मैंने अपने मेहनत से बनाया और बहुत सारे लोगों के रिक्वेस्ट आए, क्योंकि एक्चुअल में बीच में हुआ क्या था, एक वीडियो हमारे घर का किसी ने शूट किया था और वो वीडियो यूट्यूब पर अपलोड हो गई थी। तो लोगों ने वीडियो को देखा, वो वीडियो धोखे से अपलोड हुई थी, लेकिन उसके बाद आप लोगों के रिक्वेस्ट इतने आए कि सर प्लीज़ आप अपने घर को दिखाइए, अच्छे से दिखाइए। तो मैंने सोचा चलिए ठीक है दिखाते हैं, लेकिन इस वीडियो का ये बिल्कुल भी मकसद नहीं है अनावश्यक प्रदर्शन करने का या किसी भी तरह से दिखावा करने का, तो इस चीज़ का ध्यान रखना। ये वीडियो मैं सिर्फ और सिर्फ मोटिवेशन के तौर पे बना रहा हूँ, क्योंकि बहुत से लोग अपना घर बनाना चाहते हैं तो उनको एक आइडिया मिल सके। और साथ ही साथ फ्रेंड्स आज मैं जो कुछ भी हूँ सिर्फ और सिर्फ आप लोगों की बदौलत हूँ। तो आज मैं आप लोगों के सहयोग से, आप लोगों के सपोर्ट से यहाँ तक पहुँचा हूँ। तो मैं चाहता हूँ कि आप लोग भी मेरी तरक्की को देखें, मेरी सक्सेस को देखें और जो मैंने किया वो सब कुछ मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ। तो ये कंप्लीट घर मैंने तैयार किया है फ्रेंड्स अपनी मेहनत पे। तो मैंने सोचा कि चलिए आप लोगों को ज़रूर इसका एक ओवरव्यू देते हैं, कंप्लीट होम टूर देते हैं किस तरीके का है। अगेन हम यहाँ पे चलते हैं, हमारा मास्टर बेडरूम आ जाता है, बेडरूम नंबर टू। तो ये मम्मी पापा का रूम है जहाँ पे मम्मी बैठी हुई है और मम्मी से पहले परमिशन लेते हैं आप सभी लोगों को रूम दिखाने का। तो मम्मी रूम दिखा सकते हैं?
जरूर दिखा दो, जरूर।
हाँ, तो देखिए यहाँ पर जो रूम है मम्मी का, जो डिज़ाइन किया गया है मम्मी पापा के लिए, उसमें यहाँ पर बेड का प्रोविज़न किया गया है बिल्कुल सेंटर पे। और एक चीज़ नोटिस करना, पूरे छत पे, घर पे हर जगह पे फॉल सीलिंग हुई है, कहीं पे आपको प्लेन छत नहीं मिलेगा, हर छत में फॉल सीलिंग हुई हुई है।
और कुछ चीज़ें बाकी भी हैं, कंप्लीट अभी नहीं हुई हैं। जैसे कि अंदर आते हैं हम, यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पे कबर्ड वगैरह बनना है, कुछ चीज़ें यहाँ पर हमने पुरानी भी प्लेस्ड कर दी हैं, तो वो सारी चीज़ें भी चेंज होनी है। तो जैसे हम अंदर आते हैं, इधर सभी रूम के साथ में अटैच वॉशरूम भी दिया गया है। जैसे कि एक मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, यहाँ पे वॉशरूम है। वॉशरूम की साइज भी काफ़ी बड़ी है फ्रेंड्स। यहाँ पे जैसे हम आएंगे और वॉशरूम में खास बात यह है कि यहाँ भी फुल फैसिलिटीज़ है। जैसे मैं अंदर आता हूँ, यहाँ पे रूम की लाइट्स जो है ऑन हो जाती हैं, ठीक है। आपको किसी भी तरह से लाइट ऑन करने की ज़रूरत नहीं है, आप अंदर आएंगे और लाइट्स ऑन हो जाती हैं। तो ये सब चीज़ें यहाँ पे सेंसर वगैरह यूज़ किए गए हैं और काफ़ी स्मार्ट होम हमने तैयार किया हुआ है। तो ये दो रूम मैंने आप लोगों को दिखाया, bedroom number one, bedroom number two. अब वापस चलते हैं, जैसे ही हम यहाँ से वापस आएंगे तो हम वापस आ जाते हैं अपने हॉल पे। जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया कि हमारा जो घर है पूरा हॉल से ही कनेक्टेड है, तो वापस हम आ गए हॉल पे और उसके बाद इधर हम आते हैं तो मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, ये हमने एक वॉशिंग एरिया दिया हुआ है जहाँ पे बर्तन वगैरह वॉश करने के लिए, कपड़े वॉश करने के लिए यहाँ पर प्रोविज़न किया गया है। और इसके साथ साथ अंदर में भी एक अटैच वॉशरूम है, ठीक है। आप लोग नोटिस कर रहे होंगे मैं किसी भी तरह से कहीं भी लाइट ऑन नहीं कर रहा हूँ, मैं जहाँ जाता हूँ वहाँ की लाइट अपने आप ऑन हो जाती है फ्रेंड्स। अंदर एक और वॉशरूम है। उसके बाद हम वापस से आते हैं तो यहाँ पर देखिएगा, इधर चलते हैं और मैं आप लोगों को दिखाता हूँ अपनी बेटी का रूम जो कि मैंने उसके लिए बना करके यहाँ पे तैयार किया है। तो ये वाला जो रूम है यहाँ पर देखिए <laughs> बाबू बैठी हुई है, यहाँ पर भी पहुँच गई तू। तो बाबू यहाँ पे दादा के साथ बैठी हुई है। ये रूम भी हमने बाबू के लिए स्पेशल डिज़ाइन किया। यहाँ भी बहुत कुछ काम होना अभी बाकी है, जैसे बाबू के जितने भी टॉयज़ हैं वो इस दीवार पे अभी पूरे प्लेस्ड होंगे, तो इसके लिए एक फर्नीचर का काम कराना बाकी है। और ये शिकायत रहेगी मेरे को अपने इंटीरियर डिज़ाइनर से कि इन्होंने इस काम को कंप्लीट नहीं किया। यहाँ पे बेटी के लिए यहाँ पे मिकी माउस वाला वॉलपेपर लगाया गया है क्योंकि उसको बहुत ज़्यादा पसंद है। और बाबू तेरी बोलती क्यों बंद है, क्यों कुछ नहीं बोल रही है? क्या लगा है वॉल पे, क्या लगा है बेटा? नहीं बोलेगी वो, अभी सो के उठी है इसलिए कुछ नहीं बोल रही है। अभी हम चलते हैं आगे और इसके बाद मैं आप लोगों को दिखाता हूं अगेन रूम नंबर फोर। तो ये तीन रूम आप लोगों ने देखे। इसके बाद जो चौथा रूम है वो हमने बनाया है गेस्ट के लिए। तो अभी फ़िलहाल मेरे घर पे कोई गेस्ट नहीं है, तो ये जो रूम है वो ऐसे ही पड़ा हुआ है। यहाँ पे सामानें सब रखी हुई हैं, जो भी एक्स्ट्रा सामान है उसको हमने यहाँ पर पूरा प्लेस्ड कर दिया है, ठीक है। तो ये सब आप देख सकते हैं। यहाँ भी मतलब वो पूरा अगर आप फॉल सीलिंग वगैरह देखेंगे तो सब चीज़ें पूरे घर में कोई भी छत ऐसा नहीं है जो बचा हो। हर जगह पे कहीं पे पीवीसी हुआ है, कहीं पे जिप्सम बोर्ड का काम हुआ है, हर जगह पे फॉल सीलिंग कंप्लीट है। तो अभी तक आप लोगों ने जो देखा वो कंप्लीट चार रूम देखे प्लस एक लिविंग रूम देखे। यहाँ पर आपने देखा पूजा रूम और उसके बाद किचन, सभी चीज़ें कनेक्टेड हैं हॉल से, ठीक है। सभी रूम्स को आपने देखा, वॉश एरिया भी हॉल से ही कनेक्टेड है। अब इसके बाद हम चलते हैं ऊपर, जहां पे मैं आप लोगों को दिखाता हूं ऊपर हमने क्या-क्या चीज़ें बना रखी हैं।
तो स्टेयर में भी आप देखेंगे फ्रेंड, जैसे ही मैं चढ़ूंगा ये लाइट ऑटोमेटिक से यहाँ पे ऑन हो जाती है। कुछ लोग जो अनजाने में आते हैं वो डर भी जाते हैं कि ये एक्चुअल में हो क्या रहा है, लोगों को समझ में नहीं आता। ये पूरा Home automation का ही पार्ट है, यहाँ पे भी पूरा सेंसर वगैरह लगे हुए हैं। तो जैसे ही मैं ऊपर चढ़ूंगा आप लोगों को ऊपर का नज़ारा भी देखने को मिलेगा। यहाँ पे एक बहुत ही अच्छा झूमर हमने लगाया हुआ है, मैं ऑन करके दिखाता हूँ। ये देखिए, ये जो झूमर है काफ़ी अच्छा लगा मुझे, तो मैंने इसको ख़रीद के ले आया। और अब चलते हैं ऊपर, और ऊपर में भी जो भी लोग हैं उन सभी से मैं बोलूँगा कि लाइट्स को कृपया ऑन कर दे फटाफट से। तो जैसे ही हम ऊपर आते हैं आप देखेंगे यहाँ पर बड़ा सा हॉल दिया गया है। यहाँ पे एक्चुअल कटिंग्स करने वाले लोग रहते हैं पूरा, और कटिंग करने वाली हमारी मैडम, इनसे मिलाता हूँ मैं सबसे पहले। ये जितने भी पेपर कटिंग्स होते हैं सभी पूरा ये मैनेज करती है कटिंग करने के लिए। और इसके साथ और भी हेल्पर्स हैं हमारे, जितने भी यहाँ पे वर्कर्स हैं काम करने वाले सभी हैं, लेकिन वो लोग कैमरा फेस नहीं कर सकते, इसलिए वो लोग बाहर निकल गए हैं। कैमरे के सामने उनको आने से डर लगता है। तो जितने भी पेपर कटिंग्स जाते हैं वो यहाँ पर देखिए पूरे एक एक करके प्लेस्ड हैं, आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पे मैंने पूरा रेक वगैरह बनवा रखा है। सभी चीज़ों को परफेक्टली हर जगह पे किस तरह से प्लेस करना है उसके लिए पूरा प्रोविज़न यहाँ पे किया हमने। और एक एक करके देखिए फ्रेंड, धीरे धीरे सारी चीज़ें होती है। अभी बिल्कुल नया घर हमने तैयार किया है और आप लोगों के रिक्वेस्ट बहुत ज़्यादा आ रहे थे, इसलिए मुझे जल्दी बनाना पड़ा वीडियो। बहुत सारा काम अभी बाकी भी है घर का, तो वो सब हो जाएगा तो कोशिश करूँगा एक वीडियो आप लोगों को और बना करके मैं दूँ। और यहाँ पर देखिए ये पूरे टेबल्स वगैरह लगे हैं, यहीं पर पूरे हमारे पेपर कटिंग्स होते हैं। जैसा कि मैं आप लोगों को हमेशा बोलता हूँ कि हमारी जितने भी पेपर कटिंग्स है पूरी मैनुअली कटिंग होती है। देखिए मैं यहाँ पर आप लोगों को सैंपल भी दिखा रहा हूँ कि ये जो पेपर कटिंग्स है ये पूरा अभी कट रहा है, तो ये लगातार हमारे यहाँ रोजाना ये काम चलते रहता है। पूरी पेपर कटिंग्स की सेलिंग जो आप लोग अमेजोन पर देखते हैं, जिन्होंने नहीं देखा अभी तक जाकर के Dileep Tailors अमेजोन पर सर्च करके देखना। और उसके बाद यहाँ पे हमारे ऑपरेटर्स बैठे हुए हैं, इनसे मैं परिचय कराता हूँ। ये है भागवत दास, जो कि ई कॉमर्स पूरा मैनेज करता है, जो भी अमेजोन और पूरा पर्सनल सेलिंग जो पेपर कटिंग्स की होती है उसको ये मैनेज करता है। और उसके बाद यहाँ पे है संजय कुमार, जो कि ऑनलाइन क्लासेस में जितने भी लोग ज्वाइन करते हैं या जितने भी लोग online class के लिए इंक्वायरी करते हैं पूरा इन्हीं से बात होती है। तो ये दो मेरे मैनेजर्स। और उसके बाद इस रूम के बाद जैसे हम आते हैं अंदर, तो यहाँ पर मैंने बनाया है एक रूम अपने खुद के लिए, जो कि है मेरा यूट्यूब का स्टूडियो। यहाँ पर जैसे आप आएंगे तो ये रूम मैंने कम्प्लीटली अपने हिसाब से डिज़ाइन कराया हुआ है, आप लोग देख सकते हैं। इस रूम पे यहाँ पे ये जो वॉल है इसमें अलग वॉलपेपर दिया है हमने। इधर मैंने कुछ अपने काम के लिए जो सामान मुझे रखना पड़ता है उन सभी के लिए यहाँ पर मैंने दिया जगह। और उसके बाद ये जो वॉल है इसको मैंने एक अलग वॉलपेपर से डिज़ाइन कराया। और उसके बाद जब हम फिर आगे आते हैं तो यहाँ पर आप देखोगे तो ये वॉल मैंने अलग वॉलपेपर से डिज़ाइन कराया।
इसका उद्देश्य मेरा यही रहा है कि मुझे लगातार वीडियोस तो बनाने ही होते हैं, तो अलग अलग मुझे को बैकग्राउंड्स मिले और अलग अलग बैकग्राउंड के चलते मैंने अलग अलग वॉलपेपर यहाँ पे कराया। और मेन ये जो है मैंने इसको हाईलाइट कराया, यहाँ पे पूरा घास लगाया गया है हमारे इंटीरियर डिज़ाइनर के द्वारा। काफ़ी अच्छा ये घास मुझे लगता है, मुझे बहुत ही पसंद है और मैंने पर्सनली इसको रिक्वेस्ट करके लगवाया हुआ है। और ये तीनों हैं आप सबके प्यार। फ्रेंड्स, मेरे जीवन में अगर कोई चीज़ इंपॉर्टेंस रखता है ना, किसी चीज़ का महत्व है, तो वो इन तीनों का है। इसको मैंने बहुत अच्छे से यहाँ पर सजा के रखा हुआ है। बहुत जल्दी गोल्डन प्ले बटन भी आने वाला है आप सभी के प्यार से, तो उसको भी देखेंगे, यहीं कहीं प्लेस करेंगे अच्छे से। तो ये वो मेन जगह है जहाँ पर मैं बैठता हूँ और शूटिंग करता हूँ। ये देखिए, ये सिलाई मशीन जो है, जहाँ आप लोगों को जो सिलाई की जितनी भी वीडियोस मिलती हैं इसी मशीन से मिलती हैं। तो इसको मैंने पर्सनली पूरा कस्टमाइज़ कराया हुआ है। इसकी लेंथ आप देखेंगे तो नॉर्मल सिलाई मशीन से लंबाई चौड़ाई दोनों ज़्यादा है, ठीक है। और बहुत से लोग पूछते हैं कि सर आप कौन सी मशीन यूज़ करते हैं, तो ये देखिए कंपनी तो मैटर नहीं करती, प्रीत नाम की है, ये अम्ब्रेला मशीन है, ठीक है। अम्ब्रेला मशीन मैं यूज़ करता हूँ। नॉर्मली आठ हज़ार नौ हज़ार रुपये इसकी कीमत है, कोई खास महंगी या इलेक्ट्रॉनिक मशीन मैं यूज़ नहीं करता। ये वो टेबल है जहाँ पर आप लोगों को कटिंग की वीडियोज़ मिलती हैं। अब आप लोग बोलेंगे कि सर आप वाइट कलर का टेबल यूज़ करते थे, तो ये जो है ना, ये अलग से कस्टमाइज़ है, ये अंदर वाइट है ऊपर ब्लैक है, ठीक है। जब भी मैं चाहूँ इस तरह के मेरे पास एक दो टेबल्स और हैं तो मैं चेंज करते रहता हूँ। यहाँ पे हम प्रेस का काम करते हैं, कोई भी कपड़ा देखिए हम डिज़ाइन करते हैं ना, तो प्रेस के बिना काम नहीं होता, तो प्रेस के लिए हमने एक अलग टेबल यहाँ पर सेटअप किया हुआ है। इसके साथ साथ यहाँ पे आप देखेंगे ऊपर मैंने अपने लिए पर्सनल एक वाईफाई सेटअप लगवाया हुआ है, जिससे मुझे कभी भी लाइव वगैरह मैं यूट्यूब पे करता हूँ तो कोई समस्या नहीं होती है। वाईफाई का कनेक्शन भी काफ़ी अच्छा है, तो मेरे को किसी भी प्रकार की तकलीफ़ यहाँ पे अब नहीं होती नए घर में शिफ्ट होने के बाद। और उसके बाद देखिए, जैसे हम यहाँ पे काम करते रहते हैं और लगातार यहाँ पे जैसे दस बारह लोग काम करते हैं, तो यहाँ पर मैंने सभी के लिए कुछ एंटरटेनमेंट के लिए, कभी काम से थक गए, बोर हो गए, तो यहाँ पर आप आ सकते हैं, घूम सकते हैं। इस वजह से मैंने ये पूरा स्पेस छोड़ा हुआ है खाली और काफ़ी अच्छा लगता है। नीचे मैंने पूरा इसमें टाइल लगवा दिया ताकि साफ़ सफाई का भी इसमें ध्यान रखा जा सके। हालांकि अभी साफ़ सफाई हुई नहीं है अच्छे से, फिर भी ये जगह आप लोग देख सकते हैं काफ़ी बड़ी साइज़ है। फ्रेंड्स, ये जो साइज़ है ना, ये लगभग 1600 स्क्वायर फीट है जो जगह हमने छोड़ा हुआ है। और बताना आप लोग कमेंट्स करके कि आप लोगों को घर कैसा लग रहा है, क्योंकि मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को घर अच्छा लग रहा होगा। अगर अच्छा लग रहा है तो कमेंट फटाफट से कमेंट करिएगा। ये आप लोगों ने तो देख ही लिया, उसके बाद मैं आप लोगों को ले चलता हूँ इधर। तो इधर एक बालकनी दी गई है, ये देखिए, ये वाला जो स्पेस है यहाँ पे स्टील जाली हमने लगवा रखा है ताकि प्रोटेक्शन रहे, बच्चे वगैरह आते रहते हैं इधर। इधर से जब हम आते हैं तो ये स्पेस पूरा छोड़ा गया है।
ये देखिए, ये कंप्लीट स्पेस यहाँ पे छोड़ा गया है ताकि हम कभी भी यहाँ पे बैठ सकें, कुछ भी जैसे हमको बातचीत करनी है, एंजॉय करना है, या कोई भी जैसे कस्टमर्स जैसे कोई मिलने आ रहा है तो वो सब यहाँ पर आके बैठते हैं, क्योंकि जस्ट साइड में मेरा स्टूडियो है। तो यहाँ पर भी सोफा सेट वगैरह पूरे लगा करके रखे हैं। अभी कुछ चीज़ें अस्त व्यस्त पड़ी हुई हैं, इन सभी को अभी जमा करके रखना है क्योंकि बहुत सारे ये पुराने सामान हैं, तो इनको देखते हैं कहीं पर सेटअप करेंगे और ये जगह भी काफ़ी अच्छे से सेट होगा। और उसके बाद हम आते हैं यहाँ पर, तो यहाँ पे जो वर्कर्स हैं या जो पूरे हमारे कंप्लीट स्टाफ हैं उन सभी के लिए ये वॉशरूम दिया गया। काफ़ी बड़ी साइज़ है इसकी, एक रूम से भी बड़ा वॉशरूम है ये। तो ये एक वॉशरूम हमने यहाँ पे बनाया और इंटीरियर ने क्या गजब काम किया। इधर भी पूरा फॉल सीलिंग कंप्लीट, बहुत अच्छा लगा मुझे कि हर जगह पे मेरे घर पे फॉल सीलिंग करके दिया हुआ है। उसके बाद जैसे हम ऊपर चलते हैं तो यहाँ पे देखेंगे ये थर्ड फ्लोर है। जैसे ही हम ऊपर जाएंगे तो ऊपर भी मैंने एक रूम बनवा रखा है, उसको भी आप लोग देखिए। इससे आप बाहर का व्यू देखेंगे तो काफ़ी अच्छा आप लोगों को व्यू मिलेगा। यहाँ से मैं एक बार कैमरामैन को बोलूँगा कि व्यू दिखाए यहाँ से। ये जो हमारी सिटी है उसका पूरा व्यू आप लोग देख सकते हैं किस तरह से दिखेगा। और यहाँ पे हम आते हैं कभी-कभी जब थोड़ा समय मिलता है तो, और यहाँ पे ताज़ी हवा भी आती है जब इस खिड़की वगैरह हम ओपन करते हैं तो काफ़ी अच्छा लगता है। और उसके बाद यहाँ पर देखेंगे आप लोग एक रूम यहाँ भी बनाया गया है। तो ये जो रूम है ये मैंने पर्सनली ये सोच करके बनाया कि अगर मैं फ्यूचर में कोई सर्वेंट वगैरह रखता हूँ तो वो अपनी फैमिली भी अगर यहाँ पे रखना चाहे तो रख सकता है। ये सोच करके एक एक्स्ट्रा रूम मैंने यहाँ पर बनवाया। इसका मुझे ज़रूरत था नहीं, लेकिन फिर भी बनवाया। और यहाँ पे भी पूरी कंप्लीट फॉल सीलिंग टाइल्स वगैरह पूरा लगा हुआ है। इसके बाद हम आते हैं तो ये जो छत है ना, ये छत भी हमने यहाँ पर पूरा छोड़ रखा है। देखिए तीन स्टेप में हमारा घर बना हुआ है। चलो मैं आप लोगों को दिखाता हूँ यहाँ से आकर के। तो ये वो पहला छत है जो सबसे बड़ा छत है, वो आप लोग यहाँ से देख सकते हो। और उसके बाद ये दूसरा छत है और इससे ऊपर वो तीसरा छत है फ्रेंड, जहाँ पे मैं जा नहीं सकता अभी, थक गया हूँ बहुत लंबा वीडियो बना करके, तो वो नहीं दिखा पाऊंगा मैं उस छत को। उधर सिंटैक्स वगैरह बस हैं और वाईफाई का सेटअप लगा है और ऐसा कुछ भी नहीं है। तो अभी वापस चलते हैं नीचे। तो ये वापस आ गए हम अपने वर्किंग हॉल पे। यहाँ पे देखिए अभी शायद पूरे लोग आ चुके हैं जो लोग काम करते हैं यहाँ पे, तो सभी लोग लाइन से खड़े हुए हैं। चलिए मैं इनसे भी आप लोगों को मिला देता हूँ।
तो इन मैडम से तो आप मिल चुके हैं जो paper cutting की पूरी मैनेजर है। और उसके बाद ये छोटी है जो हमारे घर में पूरा साफ़ सफाई का कामकाज ये देखती है, सुबह से आती है आठ नौ बजे से और शाम को जाती है, तो इसका भी काफ़ी लोड रहता है, वर्कलोड। और उसके बाद ये है कविता, ये भी paper cuttings को पूरा संभालती है। तो ये दोनों मिल करके पूरी paper cuttings करते हैं और उसके बाद ये लोग जो हैं उन paper cuttings को जमाने का काम करते हैं। चलते हैं नीचे और मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। ये सभी जितने भी स्टाफ हैं उन सभी लोगों के आने के लिए मैंने बाहर से यहाँ पे सीढ़ी दिवाया है। ये सीढ़ी आप लोग देख सकते हैं। तो ये जो सीढ़ी है ना friends, ये जैसे वर्कर्स लोग आते हैं, ये हमारे पूरे स्टाफ के जितने भी लोग आते हैं वो लोग सीधा ऊपर आते हैं, घर के अंदर नहीं जाते। मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, ये सीढ़ी हमने अलग से बाहर से दिया हुआ है ताकि अंदर किसी भी तरह की डिस्टर्बेंस ना हो और वो लोग आते हैं सीधा ऊपर से यहाँ पे चढ़ जाते हैं। तो ये देखिए वापस हम आ गए, जिसको मैंने स्टार्टिंग पे आपको दिखाया था कि ये है हमारे घर का गाड़ी पार्किंग स्पेस। तो यहाँ पे वापस हम आ जाते हैं और ये सीधा घर से बाहर। तो I hope आप लोगों को सारी चीज़ें समझ में आई होंगी, जो कुछ भी मैंने दिखाने का आप लोगों को प्रयास किया। और friends आप अंत में मिलिए हमारे घर के इंटीरियर डिज़ाइनर से, जो कि ये हैं अनवर रज़ा, और मैं इनका धन्यवाद करना चाहूँगा इतना अच्छा घर मुझे बना करके देने के लिए। काफ़ी मेहनत इन्होंने की है और एक्चुअल में बोला जाए तो जितना मेहनती इंसान मैंने आज तक अपनी लाइफ में नहीं देखा जितना इनको देखा है। काफ़ी मेहनत करते हैं और बहुत ही अच्छा घर को इन्होंने सजा करके दिया। इंटीरियर का काम अगर बात की जाए, यहाँ पे जैसे टीवी यूनिट्स वगैरह बने हैं, फॉल सीलिंग की अगर बात करें, मॉड्यूलर किचन की बात करें, हर एक काम इंटीरियर डिज़ाइनर है ये पूरा आर्किटेक्ट जिसको हम बोलते हैं प्योर इंग्लिश में। तो इनका जो काम मैंने देखा बहुत अच्छा लगा मुझे, हर काम को सिस्टमेटिक तरीके से कराते हैं। इनका नाम, इनका मोबाइल नंबर मैं शो कर रहा हूं। अगर आप लोगों को ज़रूरत है, कभी भी आप इन फ्यूचर घर बनवाते हैं या घर बनवाने का सोच रहे हैं तो आप इनसे ज़रूर कांटेक्ट कर सकते हैं। अगर आप लोगों को भी चाहिए इस तरह का इंटीरियर डिज़ाइनिंग तो ज़रूर कॉन्टैक्ट कीजिए हमारे इंटीरियर से। अनवर रज़ा नाम है इनका। और एक बार फिर से मैं शुक्रिया करना चाहूँगा, बहुत ही अच्छे तरीके से काम करते हैं, चाहे बात हो फॉल सीलिंग की, जिप्सम बोर्ड की, पीओपी की, पीवीसी की, या फिर मैंने अपने स्टूडियो में एक खास चीज़ और करवाया है साउंड प्रूफिंग का, जिसको आर्मस्ट्रॉन्ग बोलते हैं, वो काम भी इन्होंने ही किया है। जितने भी टीवी यूनिट्स बने हैं, घास बना हुआ है, चाहे मॉड्यूलर किचन की बात हो, सभी काम इन्होंने ही किया है। और इसके साथ साथ मैं हमारे इलेक्ट्रिकल इंजीनियर का भी धन्यवाद करना चाहूँगा, उन्होंने बहुत मेहनत की है। जितने भी लाइटिंग के काम आपने देखे बहुत अच्छी तरीके से उन्होंने भी मैनेज किया है। और अगर इस घर की आज इतनी तारीफ हो रही है तो उन सब के पीछे इन लोगों का भी काफ़ी हाथ है, जो हमारा है वो तो है ही। जैसा कि मैंने कहा, अगर आपको इनसे कांटेक्ट करना, बहुत ही बढ़िया इंटीरियर डिज़ाइनर है, आप इनका नंबर डिस्प्ले पे शो हो रहा है, इनसे कांटेक्ट कर सकते हैं। पूरे ऑल इंडिया में इनकी सर्विस है, आप जहां से भी चाहें इंटीरियर डिज़ाइनिंग के लिए इनसे ज़रूर एक बार कॉन्टैक्ट करिएगा। और friends अंत में मैं आप लोगों को मिलाता हूँ इस घर के इंजीनियर से। तो मेरे मम्मी पापा ने ही इस घर को पूरा डिज़ाइन किया। जैसे हम बात करते हैं ना कि घर हमें बनाना है तो सबसे पहले बात आती है इंजीनियर कौन होगा।
तो friends मैं आप लोगों को रियल बताता हूँ, मैंने अपने घर को बनाने के लिए जब हमने प्लान किया तो हम कभी किसी इंजीनियर के पास नहीं गए। पूरे घर का नक्शा इन्होंने ही तैयार किया है और शुरू से ही इन, इन लोगों का जो है इंटरेस्ट उस फील्ड में रहा है कि घर को बनाना कैसे, बहुत टाइम से सोचते रहते हैं, यूट्यूब पर काफ़ी वीडियोस देखते हैं तो काफ़ी नॉलेज है। और पूरा जो घर का आप नक्शा देखें या इंटीरियर की भी बात करें तो यहाँ तक कि इंटीरियर डिज़ाइनर को भी गाइड करने का काम इन लोगों ने किया, तो काफ़ी अच्छा नॉलेज इन लोगों को है और इनका भी मैं धन्यवाद करना चाहूँगा कि आज मैं इतने अच्छे घर पे हूँ तो सिर्फ और सिर्फ इन्हीं की बदौलत हूँ। बहुत अच्छी तरीके से पूरे घर को मैनेज करके और आज जो भी आता है इस घर में घर की तारीफ करता है, क्योंकि घर का जो नक्शा बना हुआ है मेन लोग इसको पसंद करते हैं कि सारी चीज़ें हॉल से कनेक्टेड हैं और हर जगह एक एक स्पेस को इतना बढ़िया तरीके से प्लेस करना, वो इन्होंने जो किया मुझे काफ़ी अच्छा लगा। इसके अलावा हमने कोई भी बिल्डर इंजीनियर नहीं रखा, सिविल इंजीनियर जिसको बोलते हैं कि चलो भाई आप हमें नक्शा बना करके दीजिए, या एलिवेशन की भी बात करें तो एलिवेशन का नक्शा हमने एक से लिया था, उसको भी इन्होंने कस्टमाइज़ करा दिया। तो सारी चीज़ें इन्हीं के दिमाग से हुई हैं जो कुछ भी हुआ, और बहुत अच्छा लगा मुझे आप लोगों का ये जो काम है। तो एक बार फिर से आप सभी लोगों का मैं धन्यवाद करता हूँ। जितने भी हमारे वर्किंग स्टाफ हैं, जैसा कि मैंने कहा इंटीरियर डिज़ाइनर हमारे और इलेक्ट्रिकल इंजीनियर, सभी का मैं धन्यवाद करना चाहूँगा। आज इतना अच्छा घर जो आप लोगों को देखने को मिला। वीडियो अगर पसंद आए तो इसे लाइक करना, फटाफट से वीडियो को कमेंट करना और बताना कैसा लगा आप लोगों को हर एक चीज़ जो कुछ भी आप लोगों ने देखा। बस friends, मैं Rajan आपसे फिर मुलाकात करता हूं किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।